Hey guys, welcome back to Drog Baba. थोड़ा सा दोस्तों आप देख सकते हैं सीज़न चेंज होने की वजह से सर्दी जुकाम हो गया यहाँ पे, तो आवाज़ में थोड़ा आपको बदलाव महसूस हो रहा होगा। इसकी वजह से आवाज़ थोड़ी सी हमारी भारी हो गई है, थोड़ी सी अच्छी सी आवाज़ हो गई है। लेकिन जैसे ही अब हम सुबह उठे हैं, आप जैसा देख सकते हैं कि चाय का कप है, अदरक वाली चाय है मेरे हाथ में, और मैं ये चाय ख़त्म ही कर रहा था कि इतनी देर में मैंने Twitter पे पढ़ा कि Ronald Koeman has been sacked by FC Barcelona. तो Koeman को जो है सैक कर दिया गया है और लग ही रहा था, हर मैच के बाद लगता था कि हाँ अब Koeman अब जाएगा, अब जाएगा, अब जाएगा, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा था। कल रायो वायोकानो से हार गए वन नील, थोड़ा सा एम्बेरसिंग रहा कल का गेम। और हमेशा मतलब ये लगता था कि छोटा छोटा जहाँ भी पे इम्प्रूवमेंट होता है, जैसे हमने देखा था वेलेंसिया से थ्री वन जीत गए थे, डीनामो कीव से वन नील जीत गए थे, लेकिन उसके बाद फिर एल क्लासिको में हार गए। और फिर कहीं ना कहीं हमको दिखता था कि शायद थोड़ी भी जहाँ पे इम्प्रूवमेंट हो रही थी लेकिन उस लेवल पे नहीं पहुँच पा रही थी कि जो दिखे कि हाँ barca अब नेक्स्ट सही डायरेक्शन में जाएगी। और मोस्टली जो भी हुआ है Koeman के अंडर, मतलब मैं कहूँगा अनफॉर्चुनेट भी रहा है। जैसा मैंने एक Video बनाया था, स्क्रीन पे आपके लिंक फ्लैश हो रहा होगा कि is he an incapable manager या थोड़ा सा सर्कमस्टेंसेस के जो हैं वो रहे हैं शिकार। तो I think it's a bit of both. थोड़ा सा मैनेजर भी नहीं है वो इस लेवल के जो barcelona को हैंडल कर सके, और दूसरा थोड़ा अनलकी भी रहे जिस तरीके से messi वगैरह चले गए और जिस फाइनेंशियल ट्रबल में क्लब आ गया और जिस तरीके के प्लेयर्स चाहिए थे वो शायद मिल नहीं पाए उनको, फुल बैक्स अभी भी नहीं है इनके पास। तो अब बात है कि अब क्या, अब नेक्स्ट क्या। तो अभी जो भी barcelona फैंस है उनके जवान पे तो एक ही चीज़ है अभी सिर्फ कि
चाबी, चाबी कहाँ है? चाबी कहाँ है? डाल ली हो क्या चाबी साला सब?
जी हाँ, XAVI कहाँ है, कहाँ है XAVI, आ, कब आएंगे XAVI। फब्रिजियो रोमानो ने भी कहा है अपने Twitter पे कि he is the favourite to take over from Ronald Koeman. और लग ही रहा था कहीं ना कहीं बहुत सारे टाइम से barca फैंस बोल रहे थे कि यार XAVI ही सही बंदा है जो टेक ओवर कर सकता है barcelona को और जो नए डायरेक्शन में पुश कर सकता है टीम को, क्योंकि भाई हमको पता है कि how tactically good he is, La Masia की फ़िलासफ़ी से वाकिफ़ है, अलसाद में बहुत अच्छा काम किया है, अनबीटन रहे हैं वो बहुत टाइम तक वहाँ पर, बेहतरीन फुटबॉल खेलते हैं उनकी टीम। <clears throat> जो एक टोटल फुटबॉल वाली फ़िलासफ़ी है उसके एडवोकेट है XAVI, बिल्कुल जानते हैं कि किस तरीके से barcelona का जो कल्चर है वो वर्क करता है, किस तरीके की हमको फुटबॉल देखने को मिलेगी उनसे। बट इसमें मेरा एक रिजर्वेशन ज़रूर है कि जितने भी barcelona फैंस हैं या जो भी फैंस हैं जो एक्साइटेड है XAVI के अराइवल से, कि इमीडिएट एक्सपेक्टेशंस ना रखें अगर XAVI आते भी हैं तो, क्योंकि अभी जो क्लब की सिचुएशन है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। अभी भी बहुत सारा काम होना बाकी है जिससे चीज़ों को ठीक किया जाएगा। पहले तो अपनी प्लेइंग इलेवन फिगर आउट करेंगे, फिर वो अपने स्टाइल ऑफ प्ले के हिसाब से प्लेयर्स को अंदर बाहर करेंगे, तो उस सब के लिए टाइम लगता है। तो मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि XAVI आ रहे हैं, अच्छा है barcelona के लिए, न्यूट्रल फैंस मेरे जैसे लोगों के लिए बहुत अच्छा है। नॉस्टैल्जिया हो जाता है जब हम देखते हैं कि जब हम फुटबॉल देखते थे आज से पाँच दस साल पहले से, जो प्राइम में प्लेयर्स थे उनमें से एक थे XAVI, तो काफ़ी अच्छा लगेगा XAVI को देखते हुए मैनेजमेंट में। और अच्छा ही लगता है जब इस तरीके का कोई प्लेयर आता है और चीज़ों को जो है वो अच्छे डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करेंगे। बट जो भी टैक्टिकल एनालिसिस है और जो मुझे लगता है कि चावी के अंडर barcelona कैसे खेलेगी, वो मैं तभी बताऊंगा जब कंफर्म हो जाएगा कि हाँ भाई barcelona आ रहे हैं चावी, और वो जर्सी के साथ उनकी फ़ोटो आ जाएगी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में। नहीं तो मेरे साथ दो बार हो चुका है ऐसा, मैं कॉन्टे पे बना दिया पूरा टैक्टिकल Video कि कैसे हो सकती है लाइनअप यूनाइटेड की, और अभी पता चल रहा है कि ओले को थोड़ा और टाइम दे दिया है। हकीमी के लिए मैंने बना दिया था कि how he will fit into the Chelsea system बहुत पहले जब रूमर आया था। तो एक बार मैं थोड़ा सा रुकना चाह रहा हूँ इस बार, और इस Video में मैं बात नहीं करूँगा कि टैक्टिकल कैसा सेटअप रहेगा चावी का इन barcelona, लेकिन मेरा वैसे छोटा सा रिएक्शन है। और जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों, अदरक वाली चाय पीते हुए ये <laughs> Video रिकॉर्ड कर रहे हैं हम, तो देखते हैं क्या होता है। एंड आई थिंक पर्सनली अगर आप मेरे से राइट ऑफ द बैट पूछेंगे तो I think Xavi is the right person, और हमको अच्छी चीज़ें अब देखने को मिलेंगी barcelona में। तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है आगे, और we will be keeping an eye on this news, और देखते हैं जैसा भी कुछ होता है तो हम बात करते रहेंगे इसके बारे में। उस्मान भाई का आज मैसेज आया मुझे, वो भी कह रहे थे कि बाबा कुछ बात करते हैं इस पर, तो देखते हैं क्या रहता है, तो करेंगे इन डेप्थ डिस्कशन। ये एक छोटा सा मेरा रिएक्शन था कि मुझे क्या लगता है, क्या है क्या नहीं है। आप भी बताएं दोस्तों एज barcelona फैंस आपका क्या रिएक्शन है, ronald koeman चले गए हैं, चावी आ सकते हैं, तो इस सब पे आपका क्या रिएक्शन है? आपको लगता है कि कोई और आना चाहिए था? आई डोंट थिंक बहुत सारे लोग होंगे जो बोल रहे होंगे कि Koeman को जो सैक किया वो गलत किया है। तो जो भी आपका रिएक्शन है दोस्तों, जो भी आपके पॉइंट ऑफ व्यू है, please let me know in the comment section. And thank you so much for love and support. सुबह उठ के देखा मैंने तो we have reached four thousand subscribers. तो बस <laughs> इसी तरीके से अपना प्यार और सपोर्ट बरकरार रखें, एंड करेंगे दोस्तों बात फिर नेक्स्ट Video में। जब तक अपना ध्यान रखें, take care and peace out.